इनमें से दो स्विचिंग मॉसफेट है, यानी ये स्विचिंग मॉसफेट है और ये स्विचिंग मॉसफेट है, और एक 300 वोल्ट रेगुलेटर मॉसफेट ये है जो कि इस जो पावर डायोड है उसके पास लगा है। हेलो फ्रेंड्स, मैं Mohammad Quddus, Multitech e vehicle lab में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हमारे पास ईस्टमैन का दो चार्जर आए हैं, जैसे आप देख रहे हैं, जो हमारे स्टूडेंट का ही है, जो रनिंग क्लास में अभी बैठे भी हैं और पढ़ भी रहे हैं। तो ये बहुत दूर से आए हैं, असम साइड से, और बिहार में ये खूब चलता है। तो हमारे यहाँ किसी भी तरह का आप चार्जर सीख सकते हैं, लेकिन टाइम देना पड़ता है और टाइम दे करके आप अच्छी तरह से सीख कर जा सकते हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं हम एक वीडियो बनाएं और हमारे बच्चे भी उसे ठीक करें और आप भी सीखें। तो पहले इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं जो ईस्टमैन का चार्जर है, इसके मुख्य सेक्शन कौन-कौन से सेक्शन होते हैं, ये पहले हम जानते हैं। तो आइए इस वीडियो में मेन सेक्शन कहाँ पे क्या है ये हम लोग जानने की कोशिश करें। तो चलते हैं बोर्ड पर और देखते हैं मेन सेक्शन कहाँ कहाँ। तो दोस्तों, अब हम लोग बोर्ड पे आते हैं और बोर्ड पे समझने की कोशिश करते हैं कि कौन सा सेक्शन कहाँ है। तो सबसे पहले जैसे कि आप ये वायर देख रहे हैं, ये वायर जो एसी इनपुट है और यहाँ पे लिखा भी है एसी इनपुट। उसके बाद ये रेड एंड ब्लैक वायर है जो कि लाइव न्यूट्रल का ट्रैक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये अर्थ का वायर है जो कि बॉडी से टच किया जाता है। उसके बाद आते हैं, जब ये 220 वोल्ट एसी यहाँ इन करती है तो यहाँ पे ये आप देख रहे हैं रबड़ के कैप में लगा हुआ कंपोनेंट जिसे वीडीआर कहते हैं। और उसके बाद ये लाइन फिल्टर कॉइल या आरएफ कॉइल कहा जाता है इसको। ये जो आप देख रहे हैं ये लाइन फिल्टर कॉइल या आरएफ कॉइल। नेक्स्ट उसके बाद पैक ब्रिज डायोड है, ये आप देख सकते हैं पैक ब्रिज डायोड। और क्लियर करने के लिए थोड़ा सा क्लियर कर दूं आपको, ये पैक ब्रिज है। उसके बाद यहाँ पे एक पॉलिस्टर कैपेसिटर लगा हुआ है और ये फिर एक और चौक कॉइल लगा हुआ। इसके थ्रू जो एसी बनती है, यहाँ से आई है एसी, जो ब्रिज के बीच वाले पिन पे आएगा एसी, तो ये डायोड क्या करेगा या पैक ब्रिज डायोड क्या करता है, डीसी में कन्वर्ट कर देता है। और इस कॉइल से होता हुआ 300 वोल्ट के आसपास इस डायोड से होता हुआ और फिर ये मेन फिल्टर कैपेसिटर पे पहुंच जाता है, जो एमएफसी है यहाँ पे पहुंच जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे बताना चाहूँगा कि ये जो डायोड एक नॉर्मल डायोड है, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, ये नॉर्मल डायोड है, 5402 या 5408 लगा होता है। उसके बाद ये जो है ये पावर डायोड है जो दो पिन का है, आप साफ साफ देख सकते हैं दो पिन का है, जिसमें एनोड और कैथोड।
कहा जाता है इन पिनों को। उसके बाद आप यहाँ पे अगर गौर करें तो ये तीन पिन का मॉसफेट लगा हुआ है, नब्बे एन पैंसठ। इसके जगह पे हम दूसरा भी लगा सकते हैं। ये सारी जानकारी यहाँ पे अच्छी तरह से दी जाती है कि अगर कोई मॉसफेट ना मिले तो उसके जगह पे आप कौन सा मॉसफेट लगाएंगे। उसके बाद यानी ये तीनों मॉसफेट सेम नंबर के हैं। आप अस्सी एन पैंसठ यहाँ पे लगा सकते हैं, नब्बे एन पैंसठ लगा सकते हैं, अड़तालीस एन साठ लगा सकते हैं, ये सब चलते हैं। तो इन तीनों मॉसफेट के नाम जान लेते हैं। इनमें से दो स्विचिंग मॉसफेट है, यानी ये स्विचिंग मॉसफेट है और ये स्विचिंग मॉसफेट है, और एक 300 वोल्ट रेगुलेटर मॉसफेट ये है जो कि इस जो पावर डायोड है उसके पास लगा है, उसे 300 वोल्ट का रेगुलेटर मॉसफेट कहा जाता है। क्योंकि ये एडवांस चार्जर है और एडवांस चार्जर की खासियत ये है कि अगर गलती से आपके घर में 300 वोल्ट भी एसी आता है तो ये जल्दी ख़राब नहीं होता है। तो अब हमने ये बता दिया है, फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ। स्विचिंग मॉसफेट एक और ये दूसरा, तीसरा जो है 300 वोल्ट रेगुलेटर मॉसफेट है। उसके बाद अब चलेंगे इस साइड में कि इस स्विचिंग मॉसफेट को ऑपरेट करने का क्या रूल है, कैसे ये काम करता है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है पीले रंग का। आमतौर पर दूसरे चार्जर में दो ड्राइवर ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है, इसमें सिंगल ही लगा है। तो सिंगल से ही ये काम कराया गया है। इसकी प्राइमरी एक है और सेकेंडरी दो है। इसे उलटने के लिए उलट करके देख सकते हैं आप। देखिए ये सेकेंडरी वाइंडिंग चार पिन है जो सेकेंडरी वाइंडिंग है और दो पिन ये प्राइमरी वाइंडिंग है। तो ये दो है, एक मॉसफेट के गेट को इनेबल करता है, ये दोनों मिलकर के क्या करते हैं, दूसरे मॉसफेट के गेट को इनेबल करता है, यानी गेट पे वोल्टेज पहुंचाता है। तो इस पे गेट की वोल्टेज अलग अलग मिलती है, एक पे कम एक पे ज़्यादा। लेकिन इस मॉसफेट के गेट पे यानी स्विचिंग मॉसफेट के गेट पे वोल्टेज तब मिलेगी जब इसकी प्राइमरी वाइंडिंग काम करेगा, यानी ये प्राइमरी वाइंडिंग है, ये काम करेगा तब। अब प्राइमरी वाइंडिंग को काम कराने के लिए यहाँ पे आप गौर से देखें तो यहाँ पे ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया गया है, आप साफ देख सकते हैं यहाँ पे ट्रांजिस्टर लगे हैं एसएमडी टाइप का। तो ये एसएमडी जो ट्रांजिस्टर आप देख रहे हैं ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर कहलाता है। और ये जो आप 10 पिन की आईसी देख रहे हैं तो 10 पिन की आईसी जिसका नंबर है अड़सठ जीरो पाँच, तो ये आईसी ओसिलेटर आईसी कहलाती है। तो जब यहाँ से ओसिलेटर सिग्नल आउट होता है जो ड्राइवर ट्रांजिस्टर के बेस में पहुंचता है, तब ये ड्राइवर ट्रांसफार्मर के प्राइमरी वाइंडिंग काम करती है और सेकेंडरी से एसी आउट होकर के इस मॉसफेट के गेट पे पहुंच जाता है, यानी स्विचिंग मॉसफेट के गेट पे पहुंच जाता है।
अब ये ओसिलेटर आईसी को सप्लाई भी चाहिए तब जा कर के काम करता है। तो ये सप्लाई जो आता है वो ब्रिज के साइड से आएगा। तो जैसे ये ब्रिज है तो ब्रिज के साइड से ही ये निकल करके इसे ट्रेस करके हम यहाँ पे पहुँचा सकते हैं। तो इसकी ट्रेसिंग थोड़ी सी टफ होती है, तो उस टफ को सब समझने के लिए आपको अगर जानकारी रखते हैं तो आप खुद ट्रेस कर सकते हैं, और नहीं तो आपको ट्रेसिंग मस्ट होता है इन लाइनों में। अगर आपको ट्रेसिंग बहुत अच्छी तरह से आती है तो आप बड़ी आसानी से किसी भी चार्जर को रिपेयर कर सकते हैं। और अगर अच्छी तरह से आपको ट्रेसिंग समझनी है, प्रैक्टिकल बातें समझनी है, तो आप हमारे यहाँ टाइम दे करके सीख भी सकते हैं। तो मैं बात कर रहा था कि ये ओसिलेटर आईसी जो अड़सठ जीरो फाइव है, ये जब काम करेगा तो ड्राइवर ट्रांजिस्टर यहाँ पे जो लगा वो काम करता है। फिर ड्राइवर के सेकेंडरी से पल्स आउट होता है या सिग्नल आउट होता है, जिसे देसी भाषा में वोल्टेज भी कहते हैं, मॉसफेट के गेट पे आ जाता है। अब यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि इस चार्जर के को ऑन करने के लिए या चार्जिंग वोल्टेज लाने के लिए बैटरी जोड़ना आवश्यक नहीं है। ये बिना बैटरी जोड़े ही चार्जिंग वोल्टेज आउट कर सकता है। लेकिन बैटरी को चार्ज करने के लिए आपको बैटरी जोड़ना ही पड़ेगा, और जैसे ही जोड़ेंगे तो यहाँ पे आपको ये रिले है, ये रिले एक्टिव हो जाता है। जो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये रिले है और रिले एक्टिव हो जाता है, तब जा कर के बैटरी चार्ज होती है। बाय the way, अगर रिले एक्टिव नहीं होता है तो ये चार्जर ऑन नहीं होगा या बैटरी चार्ज नहीं होगी। चार्जर ऑन हो सकता है लेकिन बैटरी चार्ज नहीं होगी। तो अब यहाँ पे देखिए, अगर गौर से अगर देखें तो यहाँ पे ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं जो रिले ड्राइवर ट्रांजिस्टर है। तो यही रिले ड्राइवर ट्रांजिस्टर इस रिले को चालू करता है। लेकिन रिले ड्राइवर ट्रांजिस्टर को एक्टिव करने के लिए यानी पल्स देने के लिए वो यहाँ पे एक कंट्रोलर आईसी लगी है जो इस पर ऑलरेडी रेपर लगा हुआ है वाइट रंग का, या इस पर स्टिकर लगा हुआ है। तो इस, इस चीज़ को स्टिकर को हटा के इसके नंबर हम जान सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं बताऊँ कि अगर स्टिकर लगा हुआ है इसका मतलब है इसमें प्रोग्राम किया हुआ है। और ये जो आप कनेक्टर देख रहे हैं ये प्रोग्रामिंग कनेक्टर कहलाता है। आप इसे प्रोग्राम कर सकते हैं, लेकिन इसका प्रोग्राम आसानी से अवेलेबल नहीं है मार्केट में। अब बात करते हैं कि ये जो सर्किट है या ये पूरा सर्किट या इस आईसी के बारे में, तो ये आईसी है एल एम तीन सौ चौबीस आई सी, जो कि चार्जर को ऑन करना में सहायता करता है, चार्जर को कटअप में सहायता करता है और एम्पियर को भरने का काम करता है। तो आप ये एल एम तीन सौ चौबीस आई सी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आता है तो चार्जर में एम्पियर का इशू आ जाता है, तो इस सर्किट में हमें चेक करना चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पे ऑप्टो कपलर लगा हुआ है, तो ये ऑप्टो कपलर भी उसमें सहायता करता है एम्पियर को मेंटेन करने के लिए। यहाँ पे एक तीन पिन का ट्रांजिस्टर देख रहे हैं, ये फैन स्टैंड बाई ट्रांजिस्टर कहलाता है, ये वाला पिन यहाँ पे। उसके बाद बात करते हैं अगले पॉइंट को कि यहाँ पर जो आप डायोड देख रहे हैं, ये डायोड वगैरह आप देख रहे हैं, इसमें एक जीनर डायोड है, एक डायोड है। इसका काम है आईसी को सप्लाई देना, लेकिन आईसी की सप्लाई तब देंगे, आईसी की सप्लाई तब हम देंगे। यहाँ डायोड फिर से एक बार देख लीजिए, ये डायोड है और जीनर डायोड है। ये एक तरह से तब काम करता है जब हमारा एएसएम ट्रांसफार्मर काम कर जाता है। तो एएसएम ट्रांसफार्मर जब काम करता है तब यहाँ पे वोल्टेज आपको मिलती है और फिर यही वोल्टेज आपको इस जो अड़सठ जीरो पाँच ऑसिलेटर आईसी है इस पे मिल जाता है। फिर दोस्तों आगे बढ़ते हैं, जैसे ही रिले काम करता है, यानी रिले तब काम करेगा जब चार्जिंग वोल्टेज आउट होगा और रिले स्टैंड बाई सिग्नल आएगा कंट्रोलर विभाग से, तो ये चार्जिंग सर्किट पूरा एक्टिव हो जाता है। और ये जो आप चौक कॉइल है और यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे ये दो कंपोनेंट हैं जो कि तीन तीन पिन का है, जिसे शॉटकी डायोड कहते हैं। तो ये शॉटकी डायोड जो इस मेन एसएम ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी से एसी वोल्टेज आउट होता है, तो ये जो शॉटकी डायोड है उसे अनप्योर डीसी में कन्वर्ट कर देता है और चौक कॉइल से होता हुआ और रिले स्विच से होता हुआ इस कैपेसिटर पे पहुंचता है, जिसे आउटपुट फिल्टर कैपेसिटर कहते हैं। और आउटपुट फिल्टर कैपेसिटर उसे प्योर डीसी में कन्वर्ट कर देता है और इस तरह से हमें बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल तक चार्जिंग वोल्टेज पहुंच जाती है और माइनस भी माइनस भी पहुंच जाता है। अब हमें ये पूरा एरिया आपको बता दिया। यहाँ पे अगर आप गौर करें, अगर आप गौर करें तो यहाँ पे आप देखिए, तो यहाँ पे शंट रजिस्टर ग्रीन रंग का, पीसीबी के रंग का ही शंट रजिस्टर लगा दिया है। अगर ये शंट रजिस्टर खराब हो जाता है, ये ग्रीन कलर का है ये वाला पॉइंट, तो एक और दो और तीन लगे हुए हैं इसमें पैरेलल में, तो ये शंट रजिस्टर खराब होने से भी एम्पियर नहीं मिलता। मैं आपको बताऊं कि ये बहुत ही कम वैल्यू का रजिस्टर होता है, मिली ओम में होता है, तो इसलिए डिपेंड करता है एम्पियर को हम कम ज़्यादा करने के लिए शंट रजिस्टर को घटा बढ़ा सकते हैं, यानी हम पैरेलल में जैसे जैसे इस रजिस्टर को जोड़ेंगे तो इसका वैल्यू डाउन होती है।
और दोस्तों अब ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे अठहत्तर जीरो पाँच रेगुलेटर आईसी लगी हुई है। ये सप्लाई यानी यहाँ से निकली है इस डायोड से, और उसके बाद यहाँ पे अठहत्तर जीरो पाँच के पिन नंबर एक पे पहुँची है, जो कि लगभग बारह वोल्ट होता है, और फाइव वोल्ट इसे आउट करके इस कंट्रोलर आईसी को दे देता है। साथ ही साथ ये फाइव वोल्ट की सप्लाई आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पर एक कार्ड अलग से लगा हुआ है जो डिस्प्ले कार्ड है। इसमें एक सेवन सेगमेंट डिस्प्ले बना हुआ है जो कि आपको चार्जिंग और एम्पियर दोनों शो करने का काम करता है। तो इसका हम डिस्प्ले यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो मैसेज होगा वो डिस्प्ले पे शो कर जाता है। तो दोस्तों इस प्रकार से जो इस जो ईस्टमैन चार्जर का मुख्य कंपोनेंट थे उसका शॉर्ट वीडियो में ये मेन मेन काम मैंने आपके सामने बताया है। ब्रीफ की जानकारी के लिए, अच्छी जानकारी के लिए आप हमारे यहाँ विजिट कर सकते हैं। और अगर आप इस लाइन से जुड़े हैं तो इस वीडियो देख करके भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल मिलता है। यानी आप इससे देख करके भी अगर जानकारी थोड़ी बहुत भी है तो आप खुद कर सकते हैं। और अगर बहुत अच्छी तरह से सीखना है तो आप हमारे यहाँ टाइम दे करके अच्छी तरह से सीख सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you very much दोस्तों।
To change your.